Hello student, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे merge sort. इस वीडियो में हम लोग merge sort का एग्जाम्पल देखेंगे, इसका एल्गोरिदम देखेंगे और साथ ही साथ एक प्रोग्राम vs code पर रन करके देखेंगे। इस merge sort से पहले मैंने कई सॉर्टिंग के वीडियोस यूट्यूब चैनल पे जो हमारा AKTU Wala है वहाँ पर अपलोड कर चुके हैं। अगर आप उन वीडियोस को आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल पेज पर जाके सॉर्टिंग की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं अपना merge sort. हम लोग सबसे पहले merge sort की डिफिनीशन देखेंगे कि merge sort की डिफिनीशन क्या होती है। डिफिनीशन देखना इसलिए ज़रूरी होता है कि कई बार पेपर में पूछ लेता है कि डिफाइन merge sort, दो नंबर में अगर पूछता है तो हमें थोड़ा सा दो लाइन में लिख देना है, हमें दो नंबर इजीली मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखें लाइक quick sort. हमने इस, इस वीडियो के पहले quick sort को समझाया है, आपको फुली एक्सप्लेन किया है। अगर आपने उस quick sort को नहीं देखा है तो चैनल पेज पर जाके उसको भी आप देख सकते हैं। Like quick sort, merge sort is divide, merge sort is a divide and conquer algorithm. Divide का मतलब तो हमें पता है कि डिवाइड क्या होता है, कॉन्कर का मतलब यहाँ पे ये होता है जैसे हमारे पास एक प्रॉब्लम है, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया है, एक लिस्ट है, तो वो लिस्ट दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। फिर वो जो दो सब लिस्ट हैं, जो दो सब प्रॉब्लम्स हैं, हम उनको एक एक करके सॉल्व करते हैं, उसे हम बोल, लोग बोलते हैं कॉन्कर एल्गोरिदम। फिर इसका it divide input array into two half. जो इनपुट एरे होता है हमारा उसको ये दो भाग में डिवाइड करता है। Call itself for the two halves and then merge the two sorted halves. वो दो दो, दो हमारे हाल्व्स होते हैं उनको ये और डिवाइड करके उसको सॉर्ट करता है, फिर बाद में उन दोनों को merge भी कर देता है। The merge function is used for merging two halves. मतलब कि जो एक हम merge फंक्शन यहाँ पे यूज करते हैं, जो हमारे दो हाफ्स होते हैं, जो हमारे सॉर्टेड दो हाफ होते हैं, उनको ऐड करने के लिए हम merge फंक्शन का यहाँ पे यूज करते हैं। तो हम यहाँ पे एल्गोरिदम देखेंगे जिसे हम लोग स्टेप भी बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या है स्टेप, सबसे पहला स्टेप हमारा जो रहेगा find the middle index of the array to divide into two half. मतलब हमें सबसे पहले मिडिल एलिमेंट ढूंढना है, तो उसमें से हम बाद में देखेंगे तभी तो हम डिवाइड कर सकेंगे जब हमें मिडिल एलिमेंट मिलेगा। तो मिडिल एलिमेंट का हमारे पास जो फार्मूला होता ही है m equal to L plus R by two, इससे हम लोग मिडिल एलिमेंट देख, देख लेंगे। फिर कॉल करेंगे call merge sort for half first half. हम फर्स्ट हाफ जो हमारा होगा हम उसको merge sort करेंगे, merge sort array I M हमारा ये होगा। फिर हमारा क्या होगा call sorted for second half. फिर हम सेकेंड हाफ को merge करने के लिए कॉल करेंगे जिसका हम होगा हमारा merge sort array M plus one plus M comma R. फिर क्या होगा recursively merge the two halves into sorted manner so that only one sorted array is left.
ये हमारा स्टेप होता है। हम इस स्टेप को यहाँ ज़्यादा डीपली नहीं समझाएंगे, हम सीधा चलते हैं क्वेश्चन पे। हम क्वेश्चन पे उसको समझा आपको जब बताएंगे तो ये स्टेप आपको वहाँ पे कंप्लीटली समझ आएगा पूरा। तो अब आ गए हम लोग एग्जाम्पल पे। हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले रखा है। हमारे पास एग्जाम्पल है the, the following diagram show, show the complete merge sort process for an example array हमने लिया है 38, 27, 43, 3, 9, 82, 10। ये हमारा है array. If we have take a closer look at the diagram, closer look at the diagram, we can see that the array is recursively divided into halves till the size become 1. हमें ये क्या है कि इस एरे को तब तक हाफ में बांटते जाना है, हमें इस एरे को तब तक हाफ, हाफ डिवाइड करना है जब तक कि लिस्ट में सिंगल एलिमेंट हमारे पास ना बन जाए। Once the size become 1, कि जब तक हमारा साइज 1 ना बन जाए। The merge process come into action, तब merge प्रोसेस हमारा एक्शन में आएगा and start merging array back till the complete array is merge. फिर हमारा लास्ट में मर्जिंग एक्शन आएगा और कंप्लीट करेगा हमारे merge एरे को। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। हमारा क्वेश्चन है कि ये हमारे पास एक एरे दिया गया है, हमारे पास एरे है, एरे में हमारे पास 7 एलिमेंट्स हैं, 38, 27, 43, 3, 9, 82, 10। ये हमारा है प्रॉब्लम। इस जो हमारी ये लिस्ट दी गई है, हमें इसको merge sort के थ्रू सॉर्ट करना है। तो हमारे जो 7 एलिमेंट हैं, तो हम इन-, इसमें का हाफ निकालेंगे। तो हाफ जब निकालेंगे, सेवन बाई टू हमने किया, सेवन बाई टू जो आप फार्मूले से भी हाफ मिडिल एलिमेंट निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम सिंपली यहाँ पे यूज करेंगे जिससे कि हमें बार बार टाइम टेकन। तो हमें यार ये जो फार्मूला होता है एन जो हमारा साइज बाई टू कर देंगे और इंटीजर वैल्यू से हम मिडिल एलिमेंट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या होगा कि जब हमने साइज इंडेक्सिंग हमारी देखी, ये हमारा 0 है, 1 2 3 4 5 6 इंडेक्सिंग हमारी यहाँ पे हो गई। हमने यहाँ पे सेवन बाई, सेवन बाई टू किया तो हमारा 3.5 आया, 3.5 आया तो इंटीजर वैल्यू हम लेंगे तो हमारा जो 3 इंडेक्सिंग है, ये 3 इंडेक्सिंग वाला है, हमारे पे एलिमेंट यहाँ पे भी 3 दिया है, ये हमारा हो गया मिडिल। तो इस यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। इसको डिवाइड करेंगे, हम क्या करेंगे यहाँ पे फर्स्ट हाफ में जो ज़्यादा एलिमेंट होंगे उन्हें लेते हैं। जो हमारा फर्स्ट हाफ होता है हम उसमें प्रायोरिटी देते हैं कि सबसे जैसे हमारे पास 7 एलिमेंट 8 एलिमेंट होते यहाँ पे, तो हम दोनों तरफ 4 4 बांट देते, लेकिन हमारे पास यहाँ 7 एलिमेंट होने की वजह से हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक साइड 4 ले लिए, एक साइड 3 हमने ले लिया, ये हमारे 2 हाफ्स में बढ़ गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमारा ये जो हाफ है अब इसको हम दो भाग में डिवाइड करेंगे, दो इसको बीच से टुकड़ा करेंगे इसका और इधर से भी टुकड़ा। हमने इधर बंटवारा किया दोनों में, तो यहाँ से बीच से टूटा, इधर आ गया 38 27 और इधर आया हमारा 43 एंड 3। ये हमारा यहाँ से फिर हमारा जो है डिवाइजन हो गया। फिर इधर क्या हुआ, इधर हमने जब इधर किया तो यहाँ पे 3 एलिमेंट होने की वजह से हमारा फर्स्ट में जो आएगा 2 एलिमेंट आएंगे और लास्ट जो हमारा लेफ्ट में है टू एलिमेंट और राइट में हमारा वन एलिमेंट। हमेशा ये याद रखना, ये कंफ्यूजन कभी नहीं होना चाहिए कि लेफ्ट में ज़्यादा वैल्यू लेना है कि राइट में। हमेशा लेफ्ट में जो अगर थ्री है is a total element, तो मैक्सिमम एलिमेंट हमें लेना है जो लेफ्ट साइड लेना है, लेफ्ट को हमें प्रायोरिटी ज़्यादा दी जाती है। अब हमारे पास ये एलिमेंट आ गए, हमारे पास thirty eight, twenty seven, forty three, three, nine eighty two and ten, ये हमारे पास एलिमेंट। अब टेन तो सिंगल हो गया, हमें कब तक डिवाइड करना था, जब तक सिंगल एलिमेंट ना बन जाए। तो अब हमें क्या करना है, इन दोनों को फिर डिवाइड करना है। इन दोनों को इनको डिवाइड करेंगे, थर्टी एट ट्वेंटी सेवन बना, इस इन दोनों को डिवाइड किए फोर्टी थ्री एंड थ्री बन गया, फिर इनको डिवाइड किए nine eighty two and ten, ये हमारे पास एलिमेंट हो गया। अब क्या होगा यहाँ पे, अब यहाँ पे फिर इन जो ये ग्रुप्स थे इन दोनों ये फिर से मर्जिंग होगी। अब इनकी मर्जिंग होगी तो यहाँ पे सॉर्टेड एरे में मर्जिंग होगी। यहाँ पे मर्जिंग कैसे होगी, सॉर्टेड एरे में। तो यहाँ इन दोनों एलिमेंट में जब फिर से हमारी मर्जिंग होगी तो सबसे पहले प्रायोरिटी हम देंगे ट्वेंटी सेवन को। ट्वेंटी सेवन हमने यहाँ पे लिखा, फिर हमने थर्टी एट लिख दिया। यहाँ इन दोनों में सबसे पहले हमने असेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया। फिर इधर आया तो इनमें भी दोनों का असेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया थ्री फोर्टी थ्री। फिर हमने क्या किया, अब हमने देखा इनमें आए, हमने इनमें दो तो हमारा सेम था, इनमें कोई चेंजेस लाना नहीं, नाइन एट्टी टू हमारा सेम उसी तरह हमने रख दिया। टेन सिंगल है, टेन से कोई लेना देना है ही नहीं, ये हुआ। अब क्या करेंगे, अब इन दोनों को हम फिर merge करेंगे, इन इनको और इन इनको हम merge करेंगे। तो अब इनमें merge करेंगे तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। हमने यहाँ से देखा कि इन दोनों एरे में पहले हम इन एक, एक, एक हमारा एरे ये हो गया, एक हमारा एरे ये हो गया। अब इन दोनों को merge करना है तो हम सबसे पहले देखेंगे दोनों में स्टार्टिंग में जो हमारा जो सबसे लोवेस्ट वैल्यू कौन सी है, तो लोवेस्ट हमारी थ्री है, तो हम थ्री से स्टार्ट करेंगे। इसके बाद हम सेकेंड सेकेंड लिस्ट में जाएंगे। सेकेंड लिस्ट में हमने देखा ट्वेंटी सेवन है और इसके जो सेकेंड एलिमेंट है फोर्टी थ्री है। तो इन दोनों में जब हमने कंपेयर किया तो क्या आया, ट्वेंटी सेवन आ गया। ट्वेंटी सेवन इन दोनों से इस्मा इस फोर्टी थ्री से स्मॉल है, तो हमने ट्वेंटी सेवन लिख दिया। बेसिकली सिंपल से मैं यहाँ पे फंडा यही है कि यहाँ पे merge करना है तो इन दोनों को असेंडिंग ऑर्डर में। तो हमने थ्री के बाद ट्वेंटी सेवन लिया, फिर ट्वेंटी सेवन के बाद हमने फोर्टी थ्री में देखा और इनमें कंपेयर किया, थर्टी एट हमारा स्मॉल था फोर्टी थ्री से, हम थर्टी एट लिख दिए एंड फोर्टी थ्री हमने लिख दिया। फिर हमने इधर इसी तरह किया, नाइन लिया पहले, नाइन के बाद हमने इसमें देखा टेन है, फिर एट्टी टू हमने यहाँ पे ले लिया। फिर अब इन दोनों के बाद merge, इन दोनों को हम merge sort करेंगे। merge sort बेसिकली होता क्या है इसे है, हमने पहले इन दोनों के फर्स्ट इंडेक्सिंग पे आए, इन दोनों के इंडेक्सिंग में आए तो हमने इन दोनों को पहले कंपेयर किया, थ्री एंड नाइन को कंपेयर किया। थ्री एंड नाइन को जब कंपेयर किया तो यहाँ पे निकला क्या, थ्री हमारा जो है स्मॉल निकला, थ्री स्मॉल निकला, तो जो स्मॉल निकला है पहले हमने उसको लिख दिया, उसको लिख दिया। अब ये जो लिख गया फिर इसी वाले एरे में हमारा जो साइंड असाइन में होगा कि हम किस पे चल रहे हैं। तो अब हम आ गए, हमारी पोजीशन 27 पे आ जाएगी, क्योंकि थ्री को हमने इनपुट में दे दिया एरे में, तो अब 27 पे आ गए। 27 और 9 में हमने जब कंपेयर किया तो 9 स्मॉल है, हमने 9 को पुट कर दिया। अब पोजीशन हमारी आ गई 10 पे, 10 पे आ गई। अब 10 और 27 को कंपेयर करेंगे, 27 को कंपेयर करेंगे तो 10 हमारा जो है स्मॉल है, तो हमने 10 को पुट कर दिया। अब हमारी पोजीशन आ गई 82 में और इधर हमारी थी 27 में। अब इन दोनों में कंपेयर किया हमने, 27 हमारा छोटा है, हमने 27 पुट कर दिया। हमें तब तक वैल्यू पुट करती रहनी है जब तक हमारी जो स्मॉल वैल्यू हमें उस लिस्ट में मिलती रहे और हमारा वही पोजीशन आगे बढ़ता रहेगा। जैसे ही हमें उस एरे में ग्रेटर मिल जाएगी हम उसे वहाँ पे स्टॉप, जैसे यहाँ पे 82 ग्रेटर है तो यहाँ पे हमने स्टॉप कर लिया, 80 यहाँ आया। अब यहाँ पे पोजीशन आ गई। अब 38 एंड 82 में हमने कंपेयर किया तो 38 हमारा स्मॉल निकला, हमने 38 को पुट कर दिया। अब हम आगे बढ़े, हम 43 पे आए, 43 और 82 में कंपेयर किया, 43 हमारा स्मॉल था, हमने उसको पुट कर दिया। एंड अब 82 हमारा लास्ट एलिमेंट बचा, हमने 82 पुट करे। ये हमारा यहाँ पे क्या हुआ, एरे टोटल जो सॉर्ट एरे हमें यहाँ पे कंप्लीट मिल गया। तो ये होता है हमारा merge sort. Merge sort basically यहाँ पे डिवाइड एंड कंकर स्ट्रेटजी पे बेस्ड होता है। तो यहीं पे ये हमारा कंप्लीट हुआ merge sort. अब हम देखेंगे merge sort का जो प्रॉब्लम देखेंगे vs code पे। vs code पे हम इसका एक प्रोग्राम रन करके देखेंगे और वहाँ पे समझेंगे भी कि कैसे हमने यहाँ पे प्रोग्राम में क्या-क्या लॉजिक लगाकर लिखा है। तो चलिए चलते हैं अपने vs code पे। अब हम लोग आ गए हैं अपने vs code पर। हमने यहाँ पे प्रोग्राम लिखा hashtag include studio dot H, हमने हेडर फाइल लिया। हम यहाँ पे दो फंक्शन का यूज करेंगे, हमारा एक वाइड merge sort होगा और वाइड merge होगा, क्योंकि हमें म-, एक में merge sorting करेंगे और उसमें merge मतलब मर्जिंग भी करेंगे और सॉर्टिंग करेंगे और एक में merge करेंगे दो लिस्ट को। तो ये हमारा दो यहाँ पे फंक्शन हुआ। हमने इंट ए की जो लिया, हमने एरे अपना जितना चाहिए हमें उसको बाद में पुट कर सकते हैं। इंट आई इंट जे ले लिया। वाइड merge में हमने लिया int int I one int J one int I two int J two, फिर हमने इंट मेन लगाया and int A equal thirty N comma N and I हमारी इंटीजर वैल्यू। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूजर से वैल्यू पुट कराएंगे। तो हमने यूजर से पूछा enter the number, enter number of element you want, आप जितने नंबर चाहते हैं आप वो इंटर करें। हमने उसको स्कैन किया। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, वो जो ये जितने नंबर ऑफ एलिमेंट उनको हम इंटर करवाएंगे यूजर से। उसको इंटर करवाने के बाद हम लोग चलाएंगे for loop I equal to zero से I is less than N तक एंड आई प्लस प्लस करेंगे, स्कैन हम उसको करेंगे। फिर उसके बाद हम merge sort करेंगे। वहाँ पे merge sort करने के बाद हम उस लिस्ट को प्रिंट कर देंगे। तो प्रिंट हमने सॉर्टेड एरे लिस्ट जो हमारी आएगी उसको प्रिंट किया फॉर लूप चला करके आई इक्वल टू जीरो से I I less than N तक आई प्लस प्लस करके हमने उसको प्रिंट करके हमें रिटर्न वैल्यू मिल गई। उसके बाद ये हुआ हमारा सॉर्टेड लिस्ट का।
जो हमारे सॉर्टेड लिस्ट हमें मिलनी थी वो हमारा हुआ। उसके बाद हमें merge जो दो लिस्ट मिली सॉर्टेड उनको merge भी करना है और उसमें हमें merge sorting भी करना है, क्योंकि दो लिस्ट हैं उनमें भी सॉर्टिंग करना है, क्योंकि वो आगे पीछे एलिमेंट्स हमारे छोटे बड़े हो सकते हैं, तो वहाँ पे भी हमारी सॉर्टिंग होगी। तो हमने वाइड merge फंक्शन यूज किया, हमने उसको चलाया, इंट इंटीजर वैल्यू ली हमने, इंट आई इंट जे लिया, इंट मिड लिया, इंट मिड निकल जो हमारा इंट मिड निकल आएगा वो हमारा होता है mid equal to I plus J by two, हम यहाँ से निकाल सकते हैं। मिड की जो इंडेक्सिंग आप निकाल, जैसे वहाँ पे क्या होता है, जैसे आप आई एंड जे को ऐड करके आपकी जो आई की वैल्यू इंडेक्सिंग वैल्यू है और जे की इंडेक्सिंग वैल्यू जो है उस बाई टू कर देंगे तो आपकी मिडिल एलिमेंट की जो इंडेक्सिंग वैल्यू होगी वो निकल आएगी। तो इंट मिड हमने लिया, if I is less than J, तो मिड हमने मिड हमारा हो गया mid equal to I plus J by two. हम merge sort यहाँ पे करेंगे, हमें यहाँ पे जो लिए थे ए आई मिड जो हमारा लेफ्ट रिकर्सन में चलेगा, एंड merge sort होगा A mid plus one comma J, जो हमारा जे होगा वो राइट रिकर्सन होगा। एंड फिर उसके बाद हमारा क्या होगा, merge हम करेंगे दोनों को। अब अभी तक हमने एक को merge sort किया, अब उसके बाद हम दोनों को merge करेंगे, तो merge होगा हमारा A I mid mid plus one and J. ये हमारा हुआ दोनों को जो दो सब लिस्ट थी, merging of two sorted sub list, उनको हम यहाँ पे merge कर देंगे। फिर उसके बाद वाइड merge हम यहाँ फंक्शन चलाया इंट में, इंट टेम्प। यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो होगा हमारा, ये हो गए जो दो एलिमेंट हमने बांटे थे उनमें दोनों का मर्जिंग यहाँ पे हो गया, जो दो सब लिस्ट थी उनकी मर्जिंग हो गई। अभी लेकिन हमारे पास दो लिस्ट अब आ गई हैं, जो सॉर्टेड लिस्ट हमारे पास आ गई हैं, जो असेंडिंग ऑर्डर में दो लिस्ट मिल गई थी, अब हम उनको भी प्रिंट करना है। तो उनको प्रिंट करने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, वाइड merge का दो फंक्शन यूज किया, int I one int I two, क्योंकि हमारे पास दो I one दो जे वन मिलेंगे, तो इसलिए हमने I one I to ले लिया। तो I one I two and J one J two हमने इंटीजर वैल्यू ली है, हमने एक टेम्परेरी वैल्यू ले ली एरे यूज फॉर मर्जिंग के लिए। एंड इंट आई जे के हमें यहाँ पे डिसाइन कर दिए कुछ हमारी जो वैल्यूज होंगी उनको। I equal to हमने I one ले लिया, J equal to I two ले लिया एंड के इक्वल टू हमने यहाँ पे जीरो ले लिया। कि I one मतलब I one beginning of the first list and I two हमारा beginning of the second list. मैंने यहाँ पे हर चीज़ असाइन कर रखा है, आप इसको बाद में रिवाइज करेंगे तो आप इजीली समझ सकते हैं। अब यहाँ पे हम वाइल लूप चलाएंगे, if while loop चला के I is less than equal to J one and J is less than equal to J two, while element in both list, तो हमारा क्या प्रिंट ये, ये जो हमारा अप जो एक्सटीरियर लूप होगा उसमें ये होगा। फिर उसके बाद जब इंटीरियर लूप में जब इंटर करेंगे हम, तो if A I is जो ए आई हमारा होगा लेस देन ए जे होगा, तो हम क्या होगा यहाँ पे हमारा स्वैपिंग होगी। तो यहाँ पे क्या होगा, temp K plus plus equal to A plus I plus A A I plus plus, ये होगा इल्स। अगर ये नहीं होगा, ये हमारी कंडीशन ट्रू नहीं होगी, ये जो हमारी इफ वाली वैल्यू तो ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी, आई हमारा ग्रेटर हो जाएगा, तो हमारा प्रिंट होगा Temp K plus plus equal to A J plus plus. अगर ट्रू हो जाता है आई प्लस प्लस का होगा, अगर नहीं प्रिंट होता तो हमारा जे प्लस प्लस होगा। उसके बाद क्या होगा, वाइल फिल हमारा होगा I is less than equal to J one, copy remaining element of first element, क्या जो अदर लिस्ट होंगी वो वहाँ पे कॉपी हो जाएंगी। और यहाँ पे टेम्प जो होगा हमारा temp K plus plus equal to A I plus plus हो जाएगा। फिर यहाँ पे while J is equal to equal to और लेस देन जे टू, तो हमारी दूसरी वाली लिस्ट जो होगी वो रिमेनिंग कंप्लीट कॉपी हो जाएगी। And transfer element from the temp, और फॉर लूप चल के हमारा वो जो दोनों लिस्ट होगी हमें वो सॉर्टेड लिस्ट वहाँ पे मिल जाएगी। फॉर लूप हमारा चलेगा I equal to I one, J equal to zero, J I is less than equal to J two, I plus plus J plus plus होके हमारी यहाँ पे टेम्प ए आई वन इक्वल टेम्प जे, ये हमारी यहाँ पे जो कंप्लीट प्रोग्रामिंग यहाँ पे हो चुकी है। ये प्रोग्रामिंग में आपको अगर नहीं भी समझ आए तो बहुत ज़्यादा वो करने की कोई कि आपको ये एग्जाम बहुत ही कम इसका प्रोग्राम पूछता है, बेसिकली इसका क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में पूछता है। तो ये मैंने एक आपको रिवीजन फॉर्म में ये प्रोग्राम यहाँ पे कंप्लीट कर दिया। अब इसको थोड़ा देखते हैं रन करके कि ये रन होता है कम्प्लीटली या नहीं होता। हमने यहाँ पे जाकर इसको रन किया, रन किया तो इसके बाद ये पूछा हमसे कि enter the number of element, तो हमने नंबर ऑफ एलिमेंट नाइन ले लिया, हमने नाइन इंटर कर दिया। फिर उसके बाद हमने इंटर किया twenty three, enter forty one, twenty one, fifty four, sixty seven, thirty four, twenty five, twenty one and हम ले लेते हैं इलेवन। ये हमारी आ गई एलिमेंट। तो यहाँ देखिए हमको मिल गई sorted eleven, twenty one, twenty one, twenty three, twenty five, thirty four, forty one, fifty four and sixty seven. ये हमारी जो लिस्ट लास्ट में हमें मिली वो हमें सॉर्टेड लिस्ट मिली। तो ये हमारा प्रोग्राम यहाँ पे सक्सेसफुल रन हो गया। तो चल आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।